लोग उसको दोस्वे सब्कों में मस्जित कहते हैं लेकिन ग्यान अबाती साथ साथ विश्वनात ही है। जिस ग्यान अबाती की पास्वनात के लिए आप 13 से चल करके हाँ आए हैं। मैं उसका साथ-साथ स्वरोग विश्वनात हो। कि जो पौतिक अस्विश्व सिता है। यहां एवल साथना के मारुप का सबसे बड़ी बाता है बनके राष्टी एवपार उनकाती ही सबसे बड़ी बाता है। उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात ने ग्यान वापी को लेकर बड़ा बयान दिया है। सीम योगी आदित्यनात ने कहा कि दुरभाग्य से आज ग्यान वापी को लोग दूसरे शब्दों में मस्जित कहते हैं। लेकिन ज्ञानवापी साक्षाद भगवान विश्वनाथ ही हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस कारिक्रम में ज्ञानवापी को लेकर पुरानी कथा का जिक्र करते हुए कहा कि जब आचार्य शंकर अपने अद्वयत ज्ञान से परिपूर्ण होकर ज्ञान साधना के लिए काशी में आए तो काशी में साक्षाद भगवान विश्वनाथ ने उनकी परीक्षा लेनी चाही। इसके लावा मुख्यमंत्री योगिया अदित्यनाथ ने क्या कुछ कहा आए सुनते हैं। तो देखा कि प्राता काल जब ब्रह्म मूर्थ में आदिसंकर गंगास्नान के लिए जा रहे होते हैं। तो वहाँ सबसे अच्छूत कही जाने वाली एक सामान्य प्यक्ति के रूप में वह उनके मार्क के सामने खड़े हो जाते हैं। तो स्वाभाई प्रूप से आदिसंकर के मूँ से निकलता है। तो सामने से जो चंडाल होता है वहाँ एक प्रस्न पूचता है। क्या आप तो अपने आपको अद्वेर ज्ञान की मर्मग्य मानते हैं। आप किसको हटाना चाहते हैं। आपका ज्ञान क्या इस भौतिक काया को देख रही है। इस भौतिक काया के अंदर बसेवे ब्रह्म को देख रही है। अगर ब्रह्म सत्य है तो जो ब्रह्म आपकी अंदर है वही नेरे अंदर भी है। और इस ब्रह्म सत्य को जान करके अगर आप इस ब्रह्म को ठुकरा रहे हैं। इसका मतलब आप काये ज्ञान सत्य नहीं है। तो उन्होंने वोई बहुचक थे एक चंडाल के मुँझे इस प्रकार की बात नोंने कहा कि आप कौन है मैं जानना चाहता हूँ उन्होंने कहा कि जिस ग्यानब्यापी की साधना के लिए दुरुभाके से वो ग्यानब्यापी आज लोग उसको दूसरे सब्कों में मस्जित कह लेकिनों ग्यान अबापी साक्साथ विश्वनाथ ही हैं। जिस ग्यान अबापी की पास्थना के लिए आप केरल से चल करके हाँ आए हैं। मैं उसका साक्साथ स्वरूप विश्वनाथ हो। तो अहां उनके सामने नत्मस्तक होते हैं और उन्हें इस बात का पस्याताप होता है कि नहीं। यह जो भौतिक अस्प्रिश्यता है। यह न केवल साधना के मारक का सबसे बड़ी बाधा है बनकि राश्टी एकता और खंड़ता की भी सबसे बड़ी बाधा है। और इस आज ने समझा होता ते देश कभी गुलाम नहीं होता।